इस प्रकार के प्रस्थ को आप लोग एक या दो सिकेन में किस प्रकार साल्व कर सकते हैं? इस ट्रिक के माध्यम से हम आपको बताएंगे. जब भी कभी भी आपको दस प्राकतिक संख्याएं, जो की क्रमागत रूप से लिखी गई हो, उसका साल्व कैसे करेंगे उसको जोड़ना है तो कैसे साल्व करेंगे सबसे पहले आपको ध्यान रखना है यह 13 से संख्या सुरु हुई है और 22 तक गई है मतलब यह 10 प्राकृतिक संख्याएं है और क्रमा गत है 13 के बाद 14 है 15 है 16 है इस प्रकार एक एक के difference पर संख्या आए है तो सबसे पहले क्या करना है कि जो पहली संख्या है इसमें आपको 4 जोड लेना है तो कितना आजाएगा 13, 4, 17 और इसी के आगे आपको 5 लगा देना है जो संख्या प्राप्थ हुई इसी के आगे 5 लगा देना यही आपका answer हुआ इस संख्या का आप जब योग करेंगे तो 175 ही आएगा 175 इसी प्रकार का next question है अगर 105, 106, 107 को 114 तक जोडना है या 10 प्राक्रितिक संख्या हुई जो की क्रमागत रूप से लिखी गई है तो इसका आपको योग ज्यात करने के लिए सबसे पहले जो पहली संख्या है इसी में आपको 4 जोड लेना है हो जाएगा 109 और इसी जो संख्या आपको योग प्राप्त होता इसी में 5 लगा देना है तो आपका कुल answer आ गया 1095 यह आनसर होगा हमने सबसे पहले क्या किया जो पहली संख्या थी इसी में 4 जोड दिया आ गया 109, 105 में 4 जोड़ा 109 और जो आंसर आता है उसी में हमको 5 आगे लगा देना है तो यही कुल आंसर होगा